मैं आतिशी इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के सम्विधान के प्रती सच्छी श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूंगी मैं मुख्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धा पूर्वक और शुद्ध अंतह करण से निर्वाहन करूंगी तथा मैं भाय यां पक्षपात अनुराग यां द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार न्याई करूगी मैं मैं आतिशी ईश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे मुख्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मुख्यमंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निर्वाहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अध्वा प्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करोगी अध्यक्ष रूप से संसूचित या अध्यक्ष रूप से लोगप्रिय मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल जी आम आधनी पार्टी के निता मेरे भड़े भाई और राजनेतिक गुरू अर्विंद केजरिवाल जी का धन्यवाद करना चाहती हूं कि उन्होंने मुझे पर भरोसा किया और मुझे इतनी बड़ी जिम्मेदारी सौपी दिल्ली के लोगों की देखरेक की जिम्मेदारी सौपी हूं लेकिन आज मैंने मुख्यमंत्री के तौर पे शपत ग्रहन्ट जरूर किया है लेकिन ये मेरे लिए हम सब के लिए एक बहुत भावक्षण है जब अर्विंद केजरीवाल जी दिल्ली के मुख्यमंत्री नहीं है अर्विंद केजरिवाल जी वो व्यक्ति हैं जिन्होंने पिछले दस सालों में दिल्ली की तस्वीर को बदर डाला जिन्होंने पिछले दस सालों में दिल्ली की आम लोगों की जिन्दगी को बदर डाला अर्विंद केजरी वाल जी वो व्यक्ति हैं जिन्होंने दिल्ली में रहने वाले एक आम इंसान का एक गरीब इंसान का दर्द समझा उनके रोज रोज का संघर्श समझा उन्होंने समझा कि एक आम परिवार के लिए किस तरहां से अपना घर चलाना मुश्किल होता है अर्विन केजरिवाल जी वो व्यक्ति हैं चिन्होंने दिल्ली वालों को फ्री बिजली दी 24 घंटे बिजली दी अर्विन केजरिवाजी वो व्यक्ति हैं जिन्होंने दिल्ली के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों का भविश्य बदर डाला उनको जिन्दगी में एक नया अवसर आगे बढ़ने का अवसर दिया अर्विंद केजरीवाल जी वो व्यक्ति हैं जिन्होंने दिल्ली की महिलाओं को शिक्षा में रोजगार में आगे बढ़ने का मौका दिया फ्री बस यात्रा दे के अर्विंद केजरिवाल जी वो व्यक्ति हैं जिनकी वज़े से आज दिली के लोगों को अपने परिवार के सदस्य का इलाज करवाने के लिए अपने गहने नहीं गिर्वी रखने पड़ते, अपने घर नहीं गिर्वी रखने पड़ते क्योंकि सरकारी अस्पतालों में अच्छा इलाज होता है तो जब अर्विंद केजरिवाल जी दिल्ली के मुख्यमंत्री नहीं रहते तो यह हम सब के लिए एक बहुत मुश्किल और एक भावुग घड़ी आज क्यों अर्विंद केजरीवाल जी दिल्ली के मुख्यमंतरी नहीं है क्योंकि भारतिय जन्ता पार्टी की केंद्र सरकार ने अर्विंद केजरीवाल जी के खिलाफ शड्यंत्र रचा उन पर जूटे मुकदमें लगाए उनको इन जूटे फरजी मुकदमों में गिरफतार किया उनको छे महीने से जादा जेल में रखा उनको तोडने की उनको दबाने की हर संभव कोशिश करी लेकिन अर्विंद केजरीवाल जी तूटे नहीं अर्विंद केजरीवाल दबे नहीं अर्विन केजरीवाल जी को सुप्रीम कोट ने जमानत दी एक ऐसे कानून में जमानत दी जिसमें P.M.L.A. में जमानत मिलना लगबग असंभव होता है और सुप्रीम कोट ने ना सिर्फ उन्हें बेल दी बलकि बेल देते हुए केंद्र सरकार के मुँपे तमाचा मारा और कहां के अर्विन केजरीवाल जी की गिरफतारी एक दुर्भावना के तहत हुई थी ये कहां केंद्र सरकार की एजनसी, CBI, ED पिंजरे में बंदेक तोते की तरह हैं जो सिर्फ अपनी मालिक की आवाज में बोलती है, हो सकता है कि कोई और निता होता, तो उनके लिए अदालत का ये फैसला काफी था और वो तुरंथ जाके मुख्यमंत्री की कुरसी पे बैट जाते हैं लेकिन अर्विंद केजरिवाल जी ने इस देश की राजनीती में एक इमानदारी और नैतिकता की मिसाल कायम करते हुए मुख्यमंत्री की कुरसी से इस्तीफा दे दिया उन्हों ने कहा कि मेरे लिए सिर्फ अडालत का फैसला काफी नहीं है मैं जנता की अडालत में जाओंगा और जब तक दिलनी की जनता मुझे नहीं कहती कि मैं इमानदार हूँ तब तक मैं मुक्यमंत्री की कुरसी पे नहीं बैठूँगा मुझे नहीं लगता कि इस देश के इतिहास में या शायद इस दुनिया के इतिहास में ऐसा कोई नेता रहा होगा ऐसी इमानदारी और नेतिक्ता की मिसाल रही होगी चो आज अर्विंद केजरिवाल ने देश और दुनिया के सामने रखी है अब हम सभी दिल्ली वालों को मिलकर एक ही काम करता है अर्विंद केज्रिवाल जी को फिर से फरवरी में होने वाले चुनाव में दिल्ली का मुख्यमंत्री बनाना है अगर दिल्ली के लोग अर्विंद केज्रिवाल जी को दिल्ली का मुख्यमंत्री नहीं बनाते तो जो फ्री बिजली आज दिल्ली वालों को मिल रही है भारतिय जंता पार्टी अपना शड्य अंतरच के उसको खतम कर देगी जो सरकारी स्कूल अर्विंद के एजरी वाल जी ने सुधारे हैं वो फिर से बधाल हो जाएंगे मुहला क्लिनिक बंध हो जाएंगे अस्पतालों में इलाज बंध हो जाएगा महिलाओं की फ्री बस यातरा बंध हो जाएगे तो दो करोड दिल्ली वालों को मिलकर फिर से अर्विंद के जरी वाल जी को दिल्ली का मुख्यमंतरी बनाना अगले चार महीने के लिए मेरा यही काम रहेगा कि जो दिल्ली वाले परिशान रहे पिछले एक डेड़ साल में जब से भारतिय जंता पार्टी का शड्यंत्र शुरू हुआ जब से भारतिय जंता पार्टी ने एक-एक करके हमारे नेताओं को जेल में डालना शुरू किया जब से भारतिय जंता पार्टी ने एक-एक करके हमारे मंत्रियों को जेल में डालना शुरू किया जब से भारतिय जंता पार्टी के LG साहब ने दिल्ली सरकार के काम रोकने शुरू किये आप देखिए पिछले दो साल में भारतिय जनता पार्टी ने दिल्ली वालों को परिशान करने में कोई कसर नहीं छोड़ी जब से अर्विंद केजरीवाल जी जेल गए दिल्ली वाले भी परिशान हुए भारतिय जनता पार्टी ने दिल्ली वालों के पानी के बिल हम ठीक करना चाहते थे उन्होंने उस काम को रोक दिया भारतिय जनता पार्टी ने जो सड़क के रिपेर के काम है वो रोक दिया भारतिय जनता पार्टी और उनके LG सहाब ने हस्पताल में मिलने वाली दवाईयां रोक दी, हस्पताल में और महला क्लिनिक में टेस्ट रोक दी, दिल्ली से कुड़ा उठना रुक गया, लेकिन मैं आज आपको आशवासन दे रही हूँ, कि अब अर्विंद के जरीवाल जी से बाहर आ गये हैं, और उनके मार्ग दर्शन में, दिल्ली में कुड़ा भी उठेगा, सडकें भी ठीक होंगी, पानी के बिल भी ठीक होंगे, दिल्ली में जो सीवर की समस्या है वो भी ठीक होगी, जो दवाईयां नहीं मिल रही हैं, उसको भी हम ठीक करेंगे, मैं दिल्ल केजरिवाल जी जेल से बाहर हैं भारतिय जनता पार्टी का कोई भी शड्यांत हम सफल नहीं होने देगे थांक यूद्ध